Hello student, welcome back to Pragati classes. तो आज के इस वीडियो में करेंगे Class 10 English जो आपकी दूसरी बुक है फुटप्रिंट्स, उसका lesson number 2 that is The Thief's Story. ये स्टोरी जो है बेसिकली दो पर्सन के ऊपर बेस्ड है। एक तो कैरेक्टर रहेगा अनिल जो कि काफ़ी मतलब सीधा पर्सन है, और दूसरी तरफ जो है एक थीप है जिसका नाम हरी सिंह है। वैसे उसका नाम हरी सिंह है लेकिन वो अपना नाम बदलता रहता है। तो इसको लेकर जो है हम करेंगे सारे क्वेश्चन, जिससे आपका कंप्लीट जो लेसन है वो आपका कवर हो जाए, अच्छा खासा रिवीजन हो जाए, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए तो आपसे वो छूटे ना। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, what was the name of the shop above which Anil lived. उस शॉप का नाम क्या था जिसके ऊपर अनिल जो है रहा करता था, ठीक है ना। ये क्वेश्चन जो है आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है। तो वो जो रहता था that was Jumna sweet shop, ठीक है ना। फर्स्ट क्वेश्चन का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did narrator attempt at being friends with Anil. Narrator जो है किस तरीके से अनिल के साथ फ्रेंड, फ्रेंड बनता है, ठीक है ना। नरेटर यहाँ पर कोई और नहीं बल्कि हरी सिंह है जिसने कि चोरी की, मतलब जो कि चोर है, शुरू में तो वो चोर ही है। तो किस तरीके से वो दोस्ती करता है अनिल के साथ, बाय फ्लैटरिंग हिम, ठीक है ना। उसकी चापलूसी करता है, उसकी तारीफ करता है, उस तरीके से वो जो है उसको उसके साथ वो फ्रेंड बनाता है। और फिर वो ये सोचता है कि मन ही मन में कि इस टाइप के इंसान के घर में चोरी करना बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। तो आपका सेकंड का ए ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है, where did Anil come across with Hari Singh. Anil जो है हरी सिंह के साथ कहाँ पर कम मतलब कहाँ पर ये दोनों जो है मिलते हैं, ठीक है ना। तो एक रेसलिंग मैच में इन दोनों का जो है मिलन होता है। थर्ड का बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है, what was Anil profession as mentioned in the thief story. Thief story के जो आपका लेसन है उसके अंदर अनिल के प्रोफेशन को क्या बताया गया है। तो अनिल जो है वो है क्या, एक राइटर है। रेसलिंग मैच देखने गया था वो अलग बात है, लेकिन वो वैसे अपने प्रोफेशन से वो क्या है, एक राइटर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following traits describe Anil. इनमें से कौन सी जो खूबी है, कौन सा ट्रेट जो है वो अनिल को डिस्क्राइब करता है। तो अनिल केयरफुल नहीं था, ग्रीडी नहीं था, एक्स्ट्रावेगेंट भी नहीं था, बड़ा इजी गोइंग था, ऐसा पर्सन जिसको आसानी से कोई बेवकूफ़ बना सकता है, ठीक है ना। और एक तरीके से वो काइंड भी था एंड ऑल। तो आपका फिफ्थ का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what kind of jobs did Hari Singh do for Anil. अब जो है वो अपनी दोस्ती के साथ, मतलब दोस्ती करने के बाद, चापलूसी करने के बाद वो कहता है मुझे अपने साथ काम पे रख लो। तो क्वेश्चन में यही है कि किस तरीके के काम जो है वो हरी सिंह किया करता था अनिल के लिए। तो छोटे मोटे काम करता था, चाय बनाना, जो भी दिन ग्रॉसरी वगैरह का सामान लाना, और जो भी काम होते थे वो थोड़ा मोड़ा करा करता था। तो ऑल ऑफ the above यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा सिक्स का डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, how was meal how was the meal thief boy cooked first night. वो जो थीप बॉय जो कि हरी सिंह जिसने अपना नाम बताया होता है, तो सबसे पहली रात को, को जो वो खाना बनाता है वो किस तरीके का खाना बनाता है, ठीक है ना। अब उसको खाना बनाना आता नहीं था, लेकिन उसने झूठ बोल दिया था कि हाँ मैं आपके लिए खाना बना दूंगा। तो वो फर्स्ट नाइट में जो खाना बनाता है वो बड़ा टेरिबल होता है, ठीक है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Anil do to the food cooked by the boy the first day. अब जो उस लड़के ने खाना बनाया होता है उसको जो है अनिल उसके साथ खाना, खाना के साथ क्या करता है, threw it to a stray dog. उसको क्या करता है, स्ट्रे डॉग के सामने, स्ट्रे डॉग के पास फेंक देता है, मतलब स्ट्रे डॉग को खिला देता है, क्योंकि खाना वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the thief use to take rupees, मतलब यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स आएगा, from the money every day which was given by Anil for grocery shopping. Shopping grocery shopping के लिए अनिल जो भी पैसे देता था उसमें से वो जो चोर लड़का है वो कितने पैसे रख लेता था, ठीक है ना, डेली डेली, तो वो कितना रख लेता था, एक रुपये जो है रख लिया करता था। तो नाइन्थ का डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did Anil keep the bundle of money. अब एक दिन क्या होता है, वो जो भी अपना राइटर, राइटर, राइटर तो था ही, अब एक दिन उसे जो है उससे पैसे मिलते हैं, तो बंडल ऑफ मनी जब मिलता है तो उसको अनिल जो है वो कहाँ पर रख देता है, ठीक है ना, तो वो कहाँ रख देता है, मैट्रेसेस के अंदर रख देता है। तो टेंथ क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है, how did Hari Singh justify his decision to rob Anil. Hari Singh जो है अपने डिसीजन को किस तरीके से जस्टिफाई करता है कि उसने अनिल को लूट लिया, ठीक है ना, तो वो ये करता है कि मैंने उसके घर पे चोरी इसलिए की क्योंकि वो जो है मुझे पे नहीं करता था, मैं उसके यहाँ काम करता था लेकिन वो मुझे कुछ भी पे नहीं करता था। इस तरीके से उसने जस्टिफाई किया है अपने आप को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how much money did Hari Singh steal. कितना रुपए जो है हरी सिंह चोरी करता है, तो टोटल कितने रुपए होते हैं, वो छह सौ रुपये होते हैं जिसको वो चोरी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did thief take on a new name every month. ये जो थीप है वो हर महीने अपना नया नाम क्यों रख लेता है। हर नया नाम रखने के पीछे उसका यही रीज़न था कि एक तो अगर उसके पुराने एम्प्लॉय उसे पहचाने नहीं, और दूसरी बात वो पुलिस से अपने आप को आसानी से बचा लेगा। तो ए एंड सी आपका करेक्ट हो जाएगा, इसलिए थर्टीन क्वेश्चन का डी हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है, at the incident Hari took shelter. अब जब वो पैसे चोरी कर लेता है तो, तो उसी को इंसिडेंट बताया गया, तो हरी जो है पनाह कहाँ पर लेता है, कहाँ पर उसको जो है शेल्टर मिलता है, तो वो एक क्लॉक टावर के अंडर जो है शेल्टर लेता है। तो फोर्टीन का आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है, when did Hari Singh remember Anil. Hari Singh जो है अनिल को कब याद करता है, जब वो बारिश में पूरी तरीके से भीग जाता है तो उस टाइम पे वो अनिल को याद करता है। फिफ्टीन का सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है, why did Hari Singh not jump into the Lucknow Express to board it. अब जो हरी सिंह जो है ना लखनऊ एक्सप्रेस पे जंप क्यों नहीं करता है उस पर चढ़ने के लिए। वैसे तो वो रेलवे स्टेशन पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि जो है गाड़ी खुल चुकी है, बट स्टिल वो उस पर चढ़ सकता था, जंप कर सकता था, लेकिन वो क्यों नहीं जाता है, उसके पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि उसके पास कोई दोस्त ही नहीं था जहाँ पर वो जाए, और इसके अलावा जो है अनिल ही एक ऐसा बंदा था जिसको वो जानता था। तो अब यहाँ पर आपका बोथ ए एंड बी हमारा और सिक्सटीन क्वेश्चन का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Hari Singh do upon missing the train to Lucknow. जब हरी सिंह जो है उस लखनऊ को मिस कर, मिस हो जाता है, मतलब मिस वो कर ही देता है खैर, तो उसके बाद वो क्या करता है, उसके बाद वो क्या करता है, बाजार में घूमता है। तो सेवनटीन का आपका बी हो गया करेक्ट।
नेक्स्ट है what did Hari Singh decide to do. Hari Singh ने क्या करने का डिसाइड करता है, ठीक है ना। तो हरी सिंह ये डिसाइड करता है कि वो अनिल के जो घर है वो दोबारा वापस जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did Hari Singh do with money. अब हरी सिंह जो है उन पैसों के साथ क्या करता है जो वो चोरी करके ले गया था, ठीक है ना। तो वो, वो वहीं पे रख देता है जहां से उसने लिया था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did Hari Singh keep the money under the mattresses. अब मैट्रेसेस के अंदर ही हरी सिंह ने उन पैसे को वो, वो पैसे को क्यों रख देता है, ठीक है ना, क्योंकि अब जो है उसको अपनी गलती का एहसास हो चुका है, जिस वजह से वो ये चीज़ कर देता है। तो ट्वेंटी का आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है what did Anil plan to do with Hari Singh. Anil का क्या प्लान होता है, मतलब अब उसको पता तो चल ही चुका था कि हाँ ये चोरी किया था फिर वापस आया है, तो अनिल का क्या प्लान होता है हरी, जो कि वो हरी सिंह के साथ करेगा, ठीक है ना। तो अनिल मतलब काफ़ी उसका अच्छा कैरेक्टर दिखाया गया है इसमें। तो वो ये नहीं सोचता है कि हाँ मैं उसको पुलिस को दे दूँ, बल्कि उसने उसने ये सोचा होता है कि अब वो उसको अच्छे से पढ़ाएगा, ठीक है ना, और अब उसको जो है वो जो है एक फिक्स्ड सैलरी भी दिया करेगा। तो ट्वेंटी वन का आपका सी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है Anil did not hand hand over Hari Singh to the police. Anil जो है हरी सिंह को हैंड ओवर पुलिस को क्यों नहीं करता है, क्यों? क्योंकि उसको लगता है कि जो है आ, अब उसने रियलाइज़ कर लिया है मतलब कि अपनी गलती का, और उसके बाद वो ये भी चाहता है कि इसको दूसरा चांस मिलना चाहिए, और उसे ये भी लगता है कि ये जो है ना अब एक बेटर पर्सन बन जाएगा। तो ऑल ऑफ दी अबव मतलब ये सारे रीज़न थे जिसकी वजह से जो अनिल है वो पुलिस को उसको हैंड ओवर नहीं करता है, ठीक है ना। तो ट्वेंटी टू का आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the story the thief story. The thief story के जो ऑथर हैं उनका नाम आपको बताना है। तो, तो अब वो कौन है, रस्किन बॉन्ड है। ट्वेंटी थ्री का आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the narrator of the story. Author पूछा तब तो रस्किन बॉन्ड, लेकिन नरेटर जो है ना इस स्टोरी को नरेट कौन कर रहा है, तो वो जो थीप था ना हरी सिंह, वही जो है इसको जो है इस स्टोरी का नरेटर है। तो ट्वेंटी फोर का आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। और last question, question number twenty five, why was it difficult to rob a careless man according to Hari Singh. Hari Singh के अकॉर्डिंग एक केयरलेस पर्सन को लूटना इतना डिफिकल्ट क्यों होता है? वो कहता है कि कोई लालची इंसान को लूटो ना तो अंदर से दुख भी नहीं होता, लेकिन एक केयरलेस एक मासूम इंसान की जो है आप करोगे ना तो उसमें बड़ा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि उसे तो कई बार पता तक नहीं चलता है कि वो लूटा हो गया, ठीक है ना। तो आपका ट्वेंटी फाइव का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। होपफुली वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और चैनल पर नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और बाकी सारे लेसन के MCQ के लिए भी आप जो है class ten English MCQ super series की जो प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ से आप सारी वीडियोस को देख सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे।